वैसे प्रॉब्लम नहीं जानते हो तो मैं पहले प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम क्या आ रही है। हम यहाँ पे जैसे messenger ओपन करते हैं, मैं यहाँ पे messenger ओपन करता हूँ तो फ्रेंड्स messenger ओपन करते ही यहाँ पे हमारे सामने ये वाला प्रॉब्लम आता है। अब यही सेम प्रॉब्लम आपको आ रहा है तो आप थोड़े परेशान हैं यहाँ पे ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है। तो सिंपल सी बात है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ना वो किसी और मोबाइल में कंट्रोल हो रही है, ये आप भी जानते होंगे। तो उस वजह से फ्रेंड्स यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ रही है, जिस वजह से हम messenger ओपन नहीं कर पा रहे, messenger पे कोई मैसेज आता है तो वो हम नहीं पढ़ पा रहे। ओपन करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे ये वाली प्रॉब्लम हमारे सामने आ रही है। या फ्रेंड्स हम नॉर्मली फ़ोन यूज़ करते हैं, यूज़ करने के दरमियान ये वाली भी प्रॉब्लम हमारे सामने आती है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे ये सेम प्रॉब्लम आपको आ रही है, दोनों में से कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो ध्यान से वीडियो को देखिए। आज की इस वीडियो में यही जानेंगे इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हो। सॉरी, मैंने स्टार्टिंग में मैंने बता दिया है यहाँ पे जो messenger में ही प्रॉब्लम आ रही है, messenger में नहीं, आप फ़ोन यूज़ करते समय भी प्रॉब्लम आ रही है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही है ये लॉन्चर वॉलपेपर इंस्टॉल करने के बाद, ये जो हमारा अलग अलग से थीम यहाँ पे इंस्टॉल करते हैं अपने फ़ोन में, उस वजह से भी आ जाती है। तो इसका प्रॉपर सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि यहाँ पे क्या करना है, कैसे इस प्रॉब्लम को आपको फिक्स करना है। अब बस आपको ध्यान से वीडियो को देखना है। वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को बस लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे जो प्रॉब्लम है ये नॉर्मल रेडमी के ऊपर, सैमसंग के ऊपर, वन प्लस या जो ओप्पो वीवो फ़ोन है उनके ऊपर आ रहा है। तो आपका डिवाइस नेम यहाँ पे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए। अब सॉल्यूशन की बात करते हैं, यहाँ पे प्रॉब्लम आ रहा है तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे ये चेक करना है कि एरर में फ्रेंड्स कौन सा एप्लीकेशन uninstall करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पे इस वाले एरर में शो हो रहा है कि यहाँ पे com dot android dot system U I, इससे आपको stop करना है। पहले तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट बॉक्स में होता है यहाँ पे आपको इसकी जगह और कौन सा ऐप यहाँ पे stop करने के लिए, uninstall करने के लिए बोला जा रहा है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। ये भी बोल रहा है तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में पहले ज़रूर करना। कमेंट कर लिया, चलिए आगे इसका सोल्यूशन जानते हैं। तो सोल्यूशन बिल्कुल सिंपल है, होम स्क्रीन पे आना है अपने मोबाइल के। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे मोबाइल के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे नीचे आ जाना है। पहला सोल्यूशन जो काफ़ी हेल्पफुल है फ्रेंड्स, उसके बाद मुझे कमेंट में तुरंत आप कमेंट करेंगे, ओके। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है। ऐप के ऊपर क्लिक करने के बाद ऐप मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बस यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है एंड यहाँ पे आपको messenger को सर्च करना है। शो नहीं हो रहा है, यहाँ पे सर्च करें messenger, बढ़िया आसान से दिख जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। Google messenger के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉर्नर में थ्री डॉट दिख जाएगी फ्रेंड्स, वहाँ पे क्लिक करके जो भी uninstall अपडेट ऑप्शन आ जाएगा उस पर क्लिक करके uninstall अपडेट करना है। मतलब फ्रेंड्स ऑलरेडी uninstall अपडेट पे क्लिक करके आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो रहा है। सॉल्व होता है फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे प्रूफ दिखा था पिछले वीडियो में।
ओके, तो सॉल्व नहीं हो रहा है प्रॉब्लम, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, या ऑप्शन शो नहीं हो रहा है uninstall अपडेट का यहाँ पे कहीं पे भी, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, फोर्स stop पे क्लिक करके पहले एप्लीकेशन को फोर्स stop करना है। फोर्स stop आपने कर लिया। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है फ्रेंड्स, पहला सॉल्यूशन यहाँ पे ये कि जो इसका नोटिफिकेशन है ना, ये काफ़ी ज़्यादा बार बार आपकी स्क्रीन के ऊपर आता है। तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पे यही है कि मैनेज नोटिफिकेशन इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो बबल है ना फ्रेंड्स, इसके ऊपर अगर आपने टिक किया है तो इसे अनटिक करिए। अनटिक करना है, अनटिक करने के बाद बैच के ऊपर क्लिक करना है, ये डॉट के ऊपर है तो इसके ऊपर क्लिक करके इसे do not show इसके ऊपर क्लिक करना है। बस यही सेटिंग आपको करनी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो एरर है यहाँ पे बार बार आपको नहीं आने वाला है। चलिए अब यहाँ पे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, फोर्स stop करना है। मैंने ऑलरेडी फोर्स stop किया था, अब मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। बैक यहाँ पे फ्रेंड्स आपको ऐप मैनेजमेंट में आना है। ओके, सेटिंग में ऐप मैनेजमेंट आपको शो होने वाला है, अभी हमने दिखाया था आपको। ओके, यहाँ पे आपको आना है ऐप मैनेजमेंट में। यहाँ पे आने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे शो सिस्टम इसके ऊपर क्लिक करना है। जो फ़ोन के सिस्टम ऐप है, सॉफ्टवेयर है, वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। अब फ्रेंड्स जो एरर में आपको सॉफ्टवेयर शो हो रहा था उसे यहाँ पे आपको फाइंड करना है। अब वो कैसे फाइंड कर सकते हैं, जैसे कि सिस्टम यूआई वहाँ पे मुझे शो हो रहा था तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ सिस्टम यूआई। तो मेरे सामने फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सॉफ्टवेयर आ गया है। तो आपको क्या करना है, फाइंड करना है उस सॉफ्टवेयर को जो एरर में शो हो रहा है एंड वो यहाँ पर आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद उस सॉफ्टवेयर पर क्लिक करना है एंड उसे uninstall करना है। अगर वो uninstall नहीं कर पा रहे तो डिसेबल क्लिक करके यहाँ पे डिसेबल भी कर सकते हैं। डिसेबल भी नहीं कर पा रहे, फोर्स stop पे क्लिक करके एप्लीकेशन को फोर्स stop करिए। वैसे फोर्स stop मुझे शो हो रहा था, मैंने फोर्स stop किया तो मेरा यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था। अब ऐसे फोर्स stop या डिसेबल से भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा तो आप एक काम करिए, आपको उस एप्लीकेशन को uninstall करना होगा। बट ये जो एंड्रॉयड के एप्लीकेशन है ना, इसे uninstall करेंगे तो आपको बाद में दिक्कत आ जाएगी। वैसे फ्रेंड्स ये वाला अगर रिस्क लेना चाहते हो तो मैंने आई बटन पे अलग से दे दिया है जहाँ पे सिस्टम एप्लीकेशन को आप uninstall कर सकते हो। तो देखना चाहते हो तो उस वीडियो को देख सकते हैं। एंड इस वाले एप्लीकेशन को डिलीट करना चाहते हो, uninstall करना चाहते हो तो कर सकते हो। uninstall करने के बाद एक ही ध्यान में रखना है, अपने फ़ोन को आपको रिस्टार्ट या power off and power on करना है बस। एंड उसके बाद फ्रेंड्स messenger ओपन करना है एंड किसी के साथ भी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग शेयर करेंगे तो वहाँ पे आपको प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आने वाली। फिर भी प्रॉब्लम आती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे फ्रेंड्स जाते जाते कमेंट में ज़रूर बताना आप किस कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हैं एंड किस कंपनी के यहाँ पे फ़ोन में अभी ये प्रॉब्लम आ रही है। कुछ फ़ोन में आ रही है तो कुछ फ़ोन में नहीं आ रही है। तो एक और एक काम कर सकते हैं, जो अपना messenger है ना उसका अल्टरनेटिव messenger भी यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे आपकी प्रॉब्लम फिक्स होने वाली है वहाँ पे आप नॉर्मल मैसेजेस भी देख सकते हो। जैसे कि फ्रेंड्स आपको फेसबुक messenger पता है तो वहाँ पे तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स जो जो भी पॉसिबल तरीके हैं वो मैंने सब यहाँ पे बता दिए। यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम तो सॉल्व होनी ही चाहिए। अब वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कोई प्रॉब्लम आ रही है कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कमेंट करते ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ज़रूर क्लिक करना। जाते जाते किसी को कोई अकाउंट रिकवर करना है, आपके फ्रेंड को भी कोई अकाउंट रिकवर करना है, MH Creator चैनल ज़रूर कमेंट करना। Password related, account related and account recovery related कई सारे वीडियो चैनल पे अवेलेबल है एंड प्लेलिस्ट भी बनाई है तो इस प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हो। धन्यवाद।